Bedtime T V.
Abhijit office से निकलकर अपनी कार में बैठकर घर की तरफ जाने ही वाला होता है कि तभी वहां एक छोटी बच्ची कुछ मुर्गों के बच्चे लेकर पहुंच जाती है और उससे कहती है, अंकल एक छोटा सा बच्चा बस पच्चीस रुपया है, ले लीजिए ना अंकल प्लीज। अगर आप एक मुर्गा खरीदेंगी तो मुझे पच्चीस रुपया देंगे, मैं उस पैसे से कुछ खाना खाऊंगी। मुझे बहुत भूख लगी है, मैंने कुछ भी नहीं खाया है सुबह से। अभिजीत को इस मासूम बच्चे पर दया आ जाता है। वो मुर्गों की बच्चे खरीद लेता है, उनको लेकर घर आ जाता है। घर में उसका पत्नी किरण और बच्चे राजू और पिंकी होते हैं। अभिजीत का छोटा सा परिवार था, लेकिन बहुत ही खुशहाल परिवार था। अभिजीत एक प्राइवेट कंपनी में काम करता था। उसकी तनख्वाह से उनका घर अच्छे से गुजारा हो जाता था। मुर्गों के बच्चे देखकर उसकी पत्नी बोलती है, अरे आप ये मुर्गों के बच्चे कहाँ से ले आए? पापा कितने प्यारे हैं ये बच्चे।
हाँ, और कितना मुलायम भी है, एकदम कॉटन की तरह। मुझे तो इनको छूकर बहुत अच्छा लग रहा है।
सारी बातें बाद में बताऊंगा, पहले किरण तुम जाकर जल्दी से मेरे लिए दो ऑमलेट बना लाओ, मुझे बहुत भूख लगी है। आज मीटिंग थी जिसके वजह से लंच भी मिस हो गया था। अपने हाथ का ऑमलेट खिला दो, फिर बताता हूँ मुर्गे के बच्चे मुझे कहाँ से मिला।
अरे वाह ऑमलेट, माँ मैं भी एक खाऊंगी।
और मेरे लिए भी एक।
हाँ हाँ सबके लिए बनाऊंगी, जरा शांत हो जाओ, पहले तुम्हारे पापा को दे दूं, उन्हें बहुत भूख लगी है ना। और तब तक तुम दोनों मुर्गी के बच्चों के साथ खेलो और हाँ उन्हें कुछ खाने को भी दे दो। अभिजीत हाथ मुंह धोकर ऑमलेट खाने के लिए टेबल पर बैठ जाता है। किरण ऑमलेट बनाकर लाती है। अभिजीत ऑमलेट खाते खाते कहता है,
सच में किरण, तुम्हारा हाथों में तो जादू है। तुम्हारा जैसा ऑमलेट कोई नहीं बना पाता। मैं ऑफिस में जो ऑमलेट मंगाता हूँ ना, उसमें ऐसा स्वाद ही नहीं होता है। तुम्हारे हाथों से बनाया हुआ ऑमलेट में वो बात है। सच में मैं अगर इस कंपनी में जॉब नहीं करता तो अपनी ऑमलेट की दुकान खोलता और तुम्हें अपना दुकान का बॉस बनाता।
आप भी ना इतना ज्यादा तारीफ मत किया कीजिए कि मैं खुद को मास्टर शेफ समझने लगूं।
असल में ऐसी कोई बात ही नहीं है, आपको तो बस मेरी तारीफ करने की मौका चाहिए होता है।
अरे तुम्हें मेरी बातों को झूठ लगता है क्या? बच्चों से पूछ लो। क्या बच्चों बताओ ज़रा, क्या मैं झूठ कह रहा हूँ तुम्हारे मम्मी से? तुम्हारे मम्मी के हाथों का बनाया हुआ ऑमलेट का टेस्ट मक्खन जैसा होता है ना, या नहीं?
हाँ माँ, पापा एकदम ठीक कहता है, आपके हाथों में सच में जादू है। स्कूल में मैं जब अपने टिफिन खोलता हूँ ना, तो आपके बनाया ऑमलेट की खुशबू सभी बच्चों को पता चल जाता है।
और वो हमेशा अपना लंच बॉक्स मुझे दे देता है और मेरा लंच वो लोग खा जाता है।
अच्छा अच्छा ठीक है, मान लिया। अब ये तो बताओ कि मुर्गी के बच्चे किस खुशी में खरीद कर लाए आज?
अरे मैं जैसे ही ऑफिस से निकला तभी एक मासूम छोटी सी बच्ची मेरे पास आई और इसे खरीदने की रिक्वेस्ट करने लगी। मुझे भी ये बच्चे से बहुत दया आने लगा तो मैंने खरीद लिया।
अभिजीत उन बच्चों के लिए एक छोटा सा घर बना दिया। राजू और पिंकी उन बच्चों का बहुत अच्छे से ध्यान रखते थे। कुछ दिनों बाद ही वो मुर्गी के बच्चे बड़े हो गए और अंडे देने लगे। देखते ही देखते उनके पास चार मुर्गे और पच्चीस मुर्गियां हो गई थी। एक दिन ऑफिस से जब अभिजीत घर आया, अरे क्या हुआ, आज आपकी तबीयत बहुत खराब लग रही है, ऑफिस में ज्यादा काम था क्या?
नहीं, काम तो ज़्यादा नहीं था, लेकिन कई दिनों से बहुत थका महसूस हो रहा है मुझे। बीच बीच में बुखार भी आ जाता है। समझ में नहीं आ रहा है कि क्या हो गया है मुझे।
किरण अभिजीत को लेकर डॉक्टर के पास जाता है। डॉक्टर उसे चेक करके कुछ दवाइयाँ दे देता है और उसे रेस्ट करने के लिए बोलता है। घर आने के बाद कुछ दिन ऐसे ही गुजर जाते हैं। एक दिन सुबह जब किरण उठती है तो देखती है कि अभिजीत तभी तक नहीं उठा है। अरे उठिए, ऑफिस नहीं जाना है क्या? इतनी देर तक तो आप कभी नहीं सोते हैं। अभिजीत फिर भी नहीं उठता है। किरण उसके पास जाता है और देखता है कि अभिजीत मर चुका है। वो बहुत रोती है और सोचती है कि आगे क्या होगा। उसके और उसके बच्चों के सहारा हमेशा के लिए जा चुका था। किरण को तो समझ में ही नहीं आ रहा था कि बच्चों के ख्याल अब वो कैसे रखे। तुम्हारे पापा मुझे ऐसे छोड़कर नहीं जा सकते। मैं उनके बिना कैसे जीऊंगी? मैं कैसे तुम दोनों की पढ़ाई पूरी करूंगी? कैसे तुम लोगों को पाल पोस कर बड़ा करूंगी? राजू और पिंकी को कुछ समझ नहीं आता है वो अपनी माँ को कैसे संभाले। फिर भी दोनों किरण के आंसू पोंछते हैं और उन्हें गले लगते हैं। अभिजीत के जाने के बाद किरण की दुनिया उजड़ गई थी, लेकिन बच्चों की तरफ देखकर वो कैसे भी जी रही थी। धीरे धीरे उनका घर का सारा राशन खत्म हो जाता है।
एक दिन किरण सोचती है, अगर अब मैंने कुछ नहीं किया तो मेरे मासूम बच्चे नहीं जी पाएंगे, ये घर कैसे चला पाऊंगी, मुझे ही कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तभी स्कूल से बच्चे आ जाते हैं और वो अपनी माँ से कहते हैं, माँ बहुत भूख लगी है, जल्दी से ऑमलेट बना दो ना।
हाँ माँ, मुझे भी बहुत भूख लगी है, दो ऑमलेट मेरे लिए भी बना दो ना।
किरण ऑमलेट बनाने के लिए मुर्गों के पास आते हैं और इतने सारे अंडे देखकर वो सोचने लगती है, मुझे ऑमलेट बनाना बहुत अच्छे से आता है और सब कहते हैं कि मैं ऑमलेट बहुत अच्छी बनाती हूँ, क्यों ना मैं एक ऑमलेट बेचने का दुकान लगाऊं। किरण को ऑमलेट बेचने का आइडिया मिल गया था। वो देर किए बिना दूसरे दिन ही अपने घर के सामने ऑमलेट बेचने की दुकान खोल दी। आइए स्वादिष्ट ऑमलेट खाइए, इतनी स्वादिष्ट ऑमलेट आपने कभी नहीं खाई होगी। एक बार खाइए, बार बार आइए, आइए गरम गरम ताजे ताजे ऑमलेट खाइए। किरण की आवाज सुनकर आने जाने वाले लोग धीरे धीरे उसकी दुकान के सामने आते हैं। किरण के हाथों के बने हुए ऑमलेट खाकर बहुत अच्छे बोलते हैं और बार बार उसके दुकान में ऑमलेट खाने के लिए आते हैं। ऐसे ही उसके ऑमलेट का बिजनेस बहुत अच्छे से चल जाता है। तभी एक दिन उसकी दुकान में एक गुंडा आता है और वो उससे हफ्ता मांगता है।
क्यों रे ऑमलेट वाली, तुझे नोटिस भेजा था ना, और फिर मेरे आदमियों ने आकर भी तुझे धमकाया भी था, फिर भी तूने मेरा हफ्ता नहीं दिया। अब देख देख तेरा क्या करता हूं मैं।
किस बात का हफ्ता दूं मैं तुम लोगों को? मेरी दुकान, मेरी अंडे, मेरे ऑमलेट, मेरी मेहनत, तो मैं तुम गुंडों को क्यों हफ्ता दूं? तुम लोग अगर यहाँ से नहीं चले गए ना तो मैं अब भी पुलिस को फोन करूंगी। गुंडे किरण की बात सुनकर बहुत गुस्से हो जाते हैं। वो बहुत नुकसान करते हैं, सारे सामान फेंक देते हैं, उसके साथ बहुत बदतमीजी करते हैं। पिंकी बहुत रोती है, सबके सामने बहुत गिड़गिड़ाती है, लेकिन कोई भी उसकी हेल्प करने नहीं आती है। उसकी बेटी पिंकी काफी समझदार थी, वो ये सब देखती है और एक वीडियो बनाकर यूट्यूब पे डाल देती है।
आज के लिए इतना तमाशा काफी है। अगर तूने आगे भी मेरा हफ्ता नहीं दिया तो मैं तेरी जिंदगी का तमाशा बनाकर रख दूंगा और उठाकर ले जाऊंगा अगली बार तुझे।
गुंडे वहां से काफी नुकसान करके चले जाते हैं। किरण रोती हुई गिड़गिड़ाती हुई सबके सामने बोलती है, लेकिन कोई भी उसका मदद नहीं करता है। तब वो अपने बच्चों को लेकर घर के अंदर चली जाती है और बहुत रोती है। तभी दरवाजे का बेल बजता है। किरण जाकर देखता है तो वहां सामने एक पुलिस खड़ा होता है।
तुम ही किरण हो क्या?
ऑमलेट की दुकान चलाने वाली औरत तुम ही हो ना?
हाँ जी साहब, मैं ही हूँ। क्या बात है?
आपके साथ जिन गुंडों ने बदतमीजी की थी उन्हें पकड़ लिया गया है। आपको थाने आकर उनके खिलाफ एफ I R लिखवाना पड़ेगा, तभी हम उनसे उनके खिलाफ कुछ सज़ा दे पाएंगे। उन्होंने वैसे तो बहुत क्राइम किया है पहले, लेकिन कोई गवाह नहीं मिलने के वजह से आज तक हम लोग उनका कुछ भी बिगड़ नहीं पाए हैं। हमारे डिपार्टमेंट ने आपका यूट्यूब पर एक वीडियो देखा था तो हमें सबूत मिल गया है, और अगर आप गवाही दे देंगे तो बहुत अच्छा होगा।
कौन सा यूट्यूब वीडियो? आ, आप लोग क्या कह रहे हैं, मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है, पर मैं ज़रूर गवाही दूंगी। उन बदमाशों ने ना जाने कितने गरीबों के साथ ऐसा किया होगा। तभी पिंकी भागकर अपनी मम्मी के पास आ जाती है और कहती है, माँ, वो यूट्यूब पर वीडियो मैंने डाला था जब गुंडे आपको परेशान कर रहे थे, कोई आपका मदद नहीं कर रहा था, लेकिन फिर भी आपने उनको हफ्ता नहीं दिया, उनके सामने नहीं झुका, इसीलिए वो वीडियो बहुत वायरल हो गया है और सभी लोग आपकी बहुत तारीफ कर रहे हैं।
शाबाश बेटा, तुम अपनी मम्मी की तरह ही बहादुर हो और समझदार भी। अच्छा किरण जी, अब मैं चलता हूँ। कल आप थाने आ जाना और उनके खिलाफ रिपोर्ट लिखवा देना।
पुलिस के चले जाने के बाद किरण पिंकी को गले लगाती है और धीरे धीरे उनका सब कुछ ठीक होने लगता है। दूसरे दिन किरण जाकर गवाही दे आता है तो उन गुंडों को भी सजा मिल जाती है। लोग किरण की बहुत तारीफ करते हैं और सब कुछ धीरे धीरे ठीक होने लगता है और वो लोग खुशी खुशी रहने लगते हैं।